नमस्कार, मैं पवन कुशवाहा हमारे तमाम दर्शकों को हमारी ओर से हिंदू नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई। आज गुड़ी पड़वा का महापर्व है और हम हमारे खास कार्यक्रम विशेष में आज बात करेंगे हिंदू नववर्ष की। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार चैत्र माह की शुक्ल प्रतिपदा से नववर्ष मनाया जाता है, तो आज से ही शारदेय नवरात्र भी शुरू होता है जो निमाड़ के सबसे बड़े पर्व के तौर पर हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है।
हिंदू मान्यताओं के अनुसार ब्रह्मा जी को सृष्टि का निर्माण करने में सात दिन का समय लगा था। इस सात दिन के संधान के बाद नया वर्ष मनाने की परंपरा है। अनादिकाल से इस दिन ग्रह नक्षत्र में बदलाव के साथ ही प्रकृति में भी अमूलचूल परिवर्तन होता है। न अधिक सर्दी न अधिक गर्मी, पेड़ों पर नवीन पत्तियों का आगमन और फूल खिलते हैं, मंजरियां भी आती हैं।
किसान परिवार में नई फसल का आना शुरू होता है। तैयार फसल के दानों और आम की मन लुभाती खुशबू में गनगौर पूजती कन्याओं और सुहागनी महिलाओं के हाथ की हरी हरी दूब में, बसंत दूत कोयल की गूंजती स्वर लहरियों में चारों ओर पकी हुई फसल से वातावरण आनंदित होकर प्रकृति महकती है।
तो मानवता के प्रति सजग परम पुरुष जीव जंतुओं पर दया भाव करता है। चैत्र माह का आध्यात्मिक स्वरूप इतना अनंत है कि इसके बैकुंठ में बसने वाले भगवान को भी इसी माह में नवमी के दिन धरती पर प्रभु श्री राम के रूप में उतार दिया गया।
मध्यप्रदेश, महाराष्ट्र के साथ अन्य प्रदेशों में भी नववर्ष का पर्व गुड़ी पड़वा के नाम से मनाया जाता है, तो कर्नाटक में उबदी पर्व के नाम से मनाया जाता है। इस दिन हिंदू धर्मावलंबी पवित्र नदियों में स्नान करते हैं, पूजा पाठ करते हैं और तीर्थ स्थानों पर जाते हैं। महान गणितज्ञ भास्कराचार्य ने इसी दिन से सूर्योदय से सूर्यास्त तक दिन, महीना और वर्ष की गणना करते हुए पंचांग की रचना की। भारतीय संस्कृति जीवन का विक्रमी संवत से गहरा नाता है।
विक्रम संवत के स्मरण मात्र से ही विक्रमादित्य और उनके विजय अभियान की यादें ताज़ा हो जाती है। चैत्र माह की शुक्ल प्रतिपदा का दिन युगों से इतिहास के पन्नों में गहराई से जुड़ा है। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का राज्याभिषेक, माँ दुर्गा की उपासना के नवरात्र का आरंभ, युधिष्ठिर का राज्याभिषेक, उज्जैनी सम्राट विक्रमादित्य द्वारा विक्रम संवत का प्रारंभ, शालिवाहन शक संवत, भारत सरकार का राष्ट्रीय पंचांग का आरंभ और महर्षि दयानंद सरस्वती द्वारा आर्य समाज की स्थापना दिवस, सब इसी पवित्र तिथि से जुड़े हैं। यह नववर्ष का महापर्व राष्ट्रीय गौरवशाली परंपरा का प्रतीक माना जाता है।
तो यह था हमारा खास कार्यक्रम विशेष। अभी यह हिंदू नववर्ष का पर्व कोरोना संकट के चलते सरकार के दिशा निर्देशों के अनुसार देश भर में मनाया जाएगा। हम भी आपसे अपील करते हैं कि आप भी कोरोना की गाइडलाइन का पालन करें और सुरक्षित रहें। फिर मिलते हैं आगे ऐसे ही किसी खास पर्व से जुड़ी जानकारी के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।